पकौड़े वगैरह तो आप नॉर्मली खाते रहते हैं। तो क्यों ना आज दाल से कुछ ऐसा नाश्ता बनाया जाए जो एकदम यूनिक हो, डिफरेंट हो, दिखने में बहुत ही अच्छा हो और खाने में बहुत ही लाजवाब हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये नाश्ता बनाना। तो इसके लिए सबसे पहले आपको थ्री फोर्थ कप मूंग की पीली दाल लेनी है, जिसे चार पाँच बार अच्छी तरीके से धोना है और फिर चार घंटे के लिए इसे पानी में आपको भिगो देना है। और चार घंटे बाद ये कुछ इस तरह फूल कर तैयार हो जाएगी। ये देखिए मैं इस तरह से तोड़ रही हूँ तो ये टूट रही है। अच्छी तरह दाल फूल चुकी है। तो अब इसका सारा पानी आप हटा दीजिए और दाल को डालिए मिक्सी के जार में। तो यहाँ पर ये सारी दाल मैंने इस जार में डाल दी है और अब इसे पीसने के लिए हम थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और अब इसे हम पीस कर तैयार कर लेते हैं। दाल को एकदम बारीक पीस कर तैयार कीजिए। ये देखिए दाल को मैंने पीस लिया है, मैं आपको दिखा देती हूँ, एकदम फाइन पेस्ट बनाया है इसका। तो
यस मुझे मिल गया।
आपने कितना उधार लिया है?
क्या मुझे चालीस हज़ार रुपये मिलेंगे?
मैंने पचास हज़ार रुपए उधार लिए हैं।
खैर मेरा ब्याज भी ज़्यादा महँगा नहीं है, केवल zero point zero four percent प्रतिदिन है।
और आपको पता है आप बारह महीनों में इसका भुगतान कर सकते हैं।
Trusted money.
तो अब इसे हम एक बोल में निकालेंगे। ये नाश्ता टेस्टी होने के साथ ही हेल्दी भी है, क्योंकि एक तो दाल से बना है और दूसरी बात बहुत ही कम ऑयल में ये बनके तैयार हो जाता है। अब ये सारी दाल मैंने बोल में निकाल ली है। अब इसमें आपको ऐड करना है थ्री टेबल स्पून चावल का आटा और साथ में आपको डालनी है दो बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच लहसुन, लहसुन को घिस के ऐड किया है। आधा चम्मच अदरक, अदरक को भी घिस के ऐड किया है। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसमें जा रहे हैं कड़ी पत्ता, सात आठ कड़ी पत्ता कट करके ऐड किए हैं और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें हमें डालने हैं कुछ मसाले। तो आधा चम्मच इसमें जा रहा है लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा नाश्ता में, एक चौथाई चम्मच हींग और नमक आधा चम्मच। अब इसमें मैंने डाली है आधा चम्मच आमचूर। अब ये अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अच्छे तरीके से सारे मसाले दाल में मिक्स कर लीजिए। और अब हमें इसमें डालना है पानी। तो पानी एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, पहले थोड़ा पानी डालिए और फिर इसे मिक्स कीजिए। ये नाश्ता बनाने के लिए हमें इस बैटर को बहुत पतला बनाकर तैयार नहीं करना है। ये पानी डालने के बाद मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, लेकिन अभी ये काफ़ी गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर देते हैं, बहुत थोड़ा सा। ये देखिए, अब इसे हम मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया। दो तीन मिनट तक इस तरीके से आपको इसे मिक्स करना है बहुत ही अच्छे तरीके से। और अब ये एकदम परफेक्ट है। अब इस नाश्ता को फ्लफ़ी बनाने के लिए हमें इसमें ऐड करना है इनो। तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच इनो। अगर आप इनो नहीं डालना चाहते तो आप बेकिंग सोडा भी ऐड कर सकते हैं। अब इनो डालने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालिए जिससे इनो रिएक्ट करेगा।
अब इनो को इस बैटर में आपको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। इस बैटर को हमें रेस्ट के लिए रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। ये बैटर नाश्ता बनाने के लिए अब पूरी तरीके से तैयार है। हमें अब बिल्कुल भी देर नहीं करनी है और फटाफट से अब नाश्ता बनाना है। तो इसके लिए आपको गैस पर रखना है एक तवा और तवा को आपको ऑयल लगाकर ग्रीस कर लेना है। गैस का फ्लेम आपको लो रखना है और लो फ्लेम पर इसे गर्म होने दें। जब तवा गर्म हो जाए तो ये जो बैटर है ये आपको तवे पर डालना है। एक बड़ा चम्मच भर के मैंने बैटर डाला है और इसे हल्का हल्का सा इस तरह गोल गोल फैला दिया है। बहुत ज़्यादा पतला इसे हम नहीं करेंगे। साइज़ मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं किया है, मीडियम साइज़ का इन्हें बनाया है। आप अपने अनुसार साइज़ छोटा या बड़ा कर सकते हैं। अब ये मैंने एक और पीस इसी तरीके से बना दिया है। अभी इस तवे पर एक पीस और आ जाएगा तो हम वो भी अभी साइड में बनाएँगे। फ्रेंड्स, इस समय जब आप ये बैटर तवे पर इस तरह फैला रहे हैं तो गैस का फ्लेम आपको एकदम लो रखना है, वरना ये जलने लगेंगे। ये देखिए मैंने एक और पीस बना दिया। अब ये आप देख सकते हैं कि एक ही तवे पर मैंने ये तीन पीस बनाकर आसानी से तैयार कर लिए। तो अब हमें इन्हें इसी तरह खुला नहीं पकाना है। हमें क्या करना है कि इन्हें कवर कर देना है ताकि से ये अच्छे तरीके से फूल जाए और एकदम फ्लफ़ी बने। तो इन्हें कवर कर देते हैं दो मिनट के लिए। गैस का फ्लेम लो है और दो मिनट बाद ये देखिए ऊपर से इनका कलर चेंज हो गया है। तो अब आपको इन्हें पलटना है, लेकिन उससे पहले इनके ऊपर हल्का हल्का सा हम ऑयल लगाएँगे। बहुत ही हल्का हल्का सा ऑयल लगाना है। ये अभी हल्का सा गीला है क्योंकि हमने लास्ट में बनाया था और ये दोनों हमने पहले बना लिए थे। ये देखिए इनको पलट दीजिए इस तरीके से और अब हम इसे भी पलट देते हैं। ये हल्के हल्के एक तरफ से सिक चुके हैं तो अब दूसरी तरफ से भी सेकने के लिए इन्हें फिर से हम दो मिनट के लिए कवर करेंगे। तो इसे ढक दीजिए। गैस का फ्लेम लो है और दो मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए, तो अब मैं इन्हें पलट रही हूँ। ये आप देख सकते हैं कि कलर बहुत ही अच्छा आ चुका है, लाइट गोल्डन ब्राउन इनका कलर आ चुका है। अब हमें इन्हें कवर नहीं करना है। अब इस तरीके से दबाते हुए इन्हें हमें दोनों तरफ से अलट पलट कर सेक कर तैयार करना है। इस नाश्ता को आप सॉस या चटनी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा लगता है। अब ये सेक कर तैयार हो चुका है तो बस अब हम इन्हें प्लेट में निकालेंगे और इसी तरह सारा नाश्ता हमें बनाकर तैयार कर लेना है। अगर आपको ये नाश्ता की रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।